तो प्याड़े बच्चो अगला प्रश्ण है प्रश्ण नम्बर 9 दही वाली मंगम्मा के रचनाकार निमने में से कौन है दही वाली मंगम्मा ओप्शन A सुजाता, B श्री निवास, C शावर्दया और D सभी तो इसका सही जवाब क्या होगा? श्री निवास बिल्कुल सही जवाब है दही वाली मंगम्मा के रचनाकार का नाम है श्री निवास चलिए अगला प्रश्ण दस नम्बर में देखिए मा शिर्शक कहानी किस भासा में लिखी गई है? उप्शन A तमिल, B कनर, C उडिया, D गुजराती तो बताओ बच्चो कि ये मा शिर्शक कहानी किस भासा में लिखी गई है? गुजराती, D गुजराती बिल्कुल सही जवाब, D इसका सही जवाब है गुजराती भासा में लिखी गई है अगला प्रश्ण है साथकोरी होता साथ कोड़ी होता की निम्न में से कौन सी रचना है अप्शन A नगर B धर्ति कब तक घुमेगी C मा दी धहते विश्वास तो बच्चो साथ कोड़ी होता जी की कौन सी रचना है बिल्कुल सही जवाब है और हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अगला है सावर दया किस भाषा के रचनाकार है अप्शन A राजस्थानी B गुजराती C तमिल D हिंदी तो बताईए कि सावर दया किस भाषा के रचनाकार है बिल्कुल सही जवाब इस इक साथ आज का हमारा वीडियो खत्म होता है जैहिंद बच्चो